नमस्कार आप सभी को SBT सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो बहुत यूनिक तरीके से मटर और गोभी आलू की सब्जी है। तो आपने देखा ही होगा मटर कितना अच्छे से हरा दिख रहा है। उसके पीछे कारण है कि हमने मटर को उबाले, क्योंकि अभी अब मटर थोड़ी सी कड़ा आने लगी है। मटर के पकने का टाइम है तो इस तरह से दो बार दो भाप से इसको उबाल लेना है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है और आपको हम मटर को फ्रेश करने का तरीका भी आगे बताएँगे। तो लास्ट तक हमारे वीडियो को ज़रूर देखिए। तो बहुत ही स्वादिष्ट यूनिक तरीके से बनी हुई मटर, फूल गोभी और आलू की सब्जी है। बहुत सिंपल परंतु बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। तो देखिए मटर मटर को छीलकर हमने साफ धोकर उसको दो तीन उबाल आने तक के उबाल ली है। और उसी तरह गोभी को भी, लोग गोभी को तेल में तल कर बनाते हैं, जो कि स्वास्थ्यवर्धक उतना नहीं है, क्योंकि अधिक तेल खाना भी नहीं चाहिए। दो चम्मच तेल में हमने डाला जीरा और उसके बाद कटी हुई आलू को, दो आलू काटे हैं छोटे साइज़ में। और ये मेथी भाजी है, इसको आलू के ऊपर में ही डाल रही हूँ। और दो कटी हुई हरी मिर्च। चम्मच चलाते रहना है। तो हम आपको दिखाए हैं कि गोभी और आलू को, गोभी को अच्छी तरह साफ करके काट ली हूँ और दो बॉयल तक के मैं गोभी को भी उबाल रही हूँ, ताकि उसमें कोई भी, अभी मौसम ठीक नहीं है तो कीड़े मकोड़े जो भी हो उसको साफ करके ही गोभी को बनाना है। देखिए हमारा गोभी को थोड़ा सा हम उबाल लिए। ये देखिए एक फूल गोभी है और दो आलू है और मटर है। चार लोगों के लिए पर्याप्त सब्जी है। तो चम्मच चलाते रहना है। आलू भून गया है, अब उसके बाद गोभी को डालें, क्योंकि गोभी को तो मैं गर्म पानी से अच्छी तरह से एक बॉयल तक के उबाल ली थी और गोभी अच्छी तरह साफ भी हो गई है। तो मेथी भाजी और दो हरी मिर्च काट कर डाली हूँ, जो आपको दिखाई हूँ, और दो चम्मच तेल में जीरे का तड़का है। तो फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। देखिए ये मटर है, इस तरह से आप बनाकर देखिए, सब्जी का स्वाद भी बढ़ जाएगा और समय का भी बचत होता है और दस मिनट भी नहीं लगते हैं सब्जी को तैयार होने में।
और थोड़ी ढक भी देना है ताकि अपने ही भाप से पक जाए। और एक दो चम्मच पानी डालते रहना है जिससे भाप से आलू भी पक जाए और मटर और गोभी सब पक जाए। बस ढक के रखना है, थोड़ी सी बीच बीच में ढकते रहना है। आप गोभी को सूखी भी बना सकते हैं, परंतु आज मैं रस वाली बनाऊंगी। देखिए गोभी अच्छी तरह से पक चुकी है और मटर को भी दिखाई हूँ, वो भी अच्छी तरह से पक चुकी है। आलू को हमने दो चम्मच तेल में पहले फ्राई किया है, भुने हैं उसको, फिर डाले। और ये एक मीडियम साइज़ की टमाटर है। टमाटर को पीसने की ज़रूरत नहीं है, आप पीसना चाहते हैं मिक्सी में तो पीस सकते हैं। अब इस तरह से ऊपर में डालकर मैं ढक देती हूँ, जिससे कि टमाटर जो है भाप से ही पक जाते हैं। तो सब्ज़ी को एक से दो मिनट के लिए हम ढक कर भी पकाते हैं, जिससे कि सब्ज़ी अच्छी तरह से पक जाए। हल्दी, नमक, लाल मिर्च और धनिया पाउडर है। इसको आप स्वाद अनुसार नमक को डालना है और जितना आप तीखा खाना चाहते हो उस हिसाब से आप मिर्ची डालिए। मैं हरी मिर्ची तो डाल ही चुकी हूँ और आलू गोभी मटर की सब्ज़ी में थोड़ी सी मेथी की भाजी ज़रूर डालिए, जिससे सब्ज़ी का स्वाद बढ़ जाता है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है सब्ज़ी। तो हमारे चैनल को लाइक कर लीजिए, आप लोग लाइक तो बिल्कुल भी नहीं करते हैं। और फर्स्ट टाइम आया तो सब्सक्राइब कीजिए। दस मिनट के अंदर में सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। बहुत ज़्यादा मिर्च मसाला की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपल तरीके से बनी हुई सब्ज़ी है। पर आप खा के देखिए, इस तरह से बना के देखिए तो समझ में आएगी कि वास्तविक में ये सब्ज़ी कितनी अच्छी है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। तो बीच में दो तीन चम्मच करके पानी डाल देने से सब्ज़ी और भी अच्छे से पक जाती। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। तो हमारी देसी कढ़ाई में हम बनाते हैं, जिससे कि सब्ज़ी का स्वाद और भी अधिक बढ़ता है। ये नॉन स्टिक से भी ज़्यादा अच्छी कढ़ाई है हमारी। नानी दादी ज़माने की कढ़ाई है जो आजकल बहुत कम दिखाई देते हैं। और ये हल्दी नमक मिर्ची थी वही वाली प्लेट का पानी है। तो आप अगर रस वाली पसंद करते हैं तो रस वाली बनाइए, नहीं तो ये सब्ज़ी उसी में पक कर रस को सोख लेगी। मैं हल्की रस वाली बनाऊंगी जो चावल में खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए सब्ज़ी को कलर भी कितना अच्छा आया है। और लास्ट में हरी धनिया पत्ती काट के डाल देना है। तो बस सब्ज़ी को जलनी नहीं चाहिए। आलू को पहले से फ्राई करना है। दो चम्मच तेल, एक चम्मच छोटी चम्मच में जीरा, थोड़ी सी धनिया पत्ती डालना है काट के इसमें, और मेथी भाजी लगी है और दो हरी मिर्च, नमक, हल्दी, मिर्च। और बिना प्याज की बनी हुई सब्ज़ी, बिना लहसुन प्याज के बनी हुई एकदम सात्विक भोजन है। ये सब्ज़ी लोगों को लगता है कि लहसुन प्याज खूब सारा पीस के डालने से ही सब्ज़ी में स्वाद आती, परंतु ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप इस तरह से सिंपल सब्ज़ी बना के देखिए। बस सब्ज़ी को अच्छी तरह से उसको भूनना है और नमक मिर्ची का अंदाज़ सही होना चाहिए, फिर सब्ज़ी का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए मटर कितने अच्छे से पक चुकी है। मटर दब जा रही है। तो गोभी, आलू, मटर की सिंपल और स्वादिष्ट सब्ज़ी है। तो मटर को ही चेक करके बता रहे हैं क्योंकि मटर अभी थोड़ी कड़ा आने लगी है और अगर मटर पकी नहीं रहती तो फिर चबा के खाने पड़ता है और अगर पक गई रहती तो रस पूरा उसके अंदर में रहता है। तो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सब्ज़ी है। तो आप इस तरह से सब्ज़ी बनाकर खाइए। ये गरम मसाला है, आप जो यूज़ करते हैं उसी गरम मसाले को डालिए। तो सिंपल तरीके से बनी हुई फूल गोभी मटर आलू की सब्ज़ी है, बिल्कुल देसी तरीके से बनी हुई है। ना बहुत सारे मिर्च मसाले ढेर सारे, ना कुछ। तो थैंक यू सो मच, सब्ज़ी तैयार है।